हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ श्वेता और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि अगर आप घर बैठे शॉपिंग करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक है, उस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ से आप घर बैठे ढेर सारी शॉपिंग कर सकते हैं। आपको किचन के प्रोडक्ट चाहिए या फिर अपने घर का मेकओवर करना है, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको अवेलेबल मिलेंगी। फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोडक्ट अच्छे प्राइस में है, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से ले सकते हैं। और अगर आपको कपड़े वगैरह ख़रीदने हैं, गाउन चाहिए, सूट, कुर्ती, इंडियन, वेस्टर्न साड़ी, जो कुछ भी चाहिए सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल हैं, काफ़ी अच्छे प्राइस में, अच्छे क्वालिटी के साथ में है। तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करिएगा फ्रेंड्स, सारा कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा और डिस्क्रिप्शन चेक करके विज़िट ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ पनीर की बिल्कुल अलग रेसिपी। रेसिपी देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होगी। देखने में तो ये बहुत ही लजीज लग रही है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। और फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाने में मैंने किसी भी चीज़ का पेस्ट नहीं बनाया है, बिना कुछ भी पीसे हुए ये बहुत ही ज़बरदस्त स्वाद वाली paneer ki sabji बनके तैयार हुई है। फ्रेंड्स, रोज़ की सब्ज़ी खा के बोर हो गए हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही अलग है, बहुत टेस्टी है। तो चलिए देखते हैं इसे बनाना कैसे है। यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है और उसमें मैं डालने वाली हूँ प्याज बारीक कटी हुई। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़ी प्याज ली थी, तो उसे मैंने बारीक चॉप कर लिया था चॉपर में डाल के, वो मैं इसमें डाल दूँगी। साथ में दो टमाटर को भी मैंने काट लिया था, वो भी मैं इसमें डाल दूँगी। और यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को भी मैंने बारीक चॉप किया था, दो से तीन चम्मच के लगभग, वो भी डालूँगी। थोड़ा सा करी पत्ता डालूँगी, आधा छोटा चम्मच डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर और उसके बाद डालेंगे एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और उसके बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा धनिया पाउडर और हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच के लगभग होममेड चाट मसाला भी इसमें डाल देंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कसूरी मेथी डाल दे रही हूँ, उसके बाद मैं इसमें नमक डाल दूँगी और नमक अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे। और उसके बाद इसमें डालना है हमें दही। यहाँ पे एक बड़े चम्मच दही मैंने लिया था और उसके बाद मैं एक बड़ा चम्मच क्रीम, घर की जो क्रीम होती है वो इसमें डालूँगी और इन सबको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। फ्रेंड्स, इस रेसिपी में मैं किसी भी चीज़ का पेस्ट बना के नहीं ऐड की हूँ, बिल्कुल अलग रेसिपी है। वीडियो को पूरा देखिएगा और ये बहुत ही सिंपल है, बहुत टेस्टी बनती है, थोड़ा सा अलग फ्लेवर आपको इसमें मिलेगा।
और बहुत जल्दी बन के तैयार होती है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी होती है। और ये इतनी सिंपल रेसिपी है ना कि इसे आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाना पसंद करेंगे और इसमें कोई भी झंझट नहीं है, बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत टेस्टी सब्जी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन सारी चीज़ों को मैंने काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो उसके बाद एक स्टेप और इसमें बाकी है जो मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पे एक छोटी सी कटोरी मैंने यहाँ पे रख दी है बीच में और उसमें मैं डाल रही हूँ चारकोल। और चारकोल को मैंने पहले ही गैस पे काफ़ी अच्छे से जला लिया था और उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा देसी घी डालूंगी और इसे ढक दूंगी। फ्रेंड्स, इसमें ना जो ये चारकोल का मैं यूज़ कर रही हूँ इससे इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, स्मोकी फ्लेवर आता है जो कि सबको बहुत पसंद है और चारकोल तो मार्केट में आराम से मिल जाता है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसे मैंने ढक के छोड़ दिया है, अगर आपके पास टाइम है तो आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए। और आधे घंटे बाद मैंने गैस पे एक कढ़ाई रखी है और उसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा सरसों का तेल। और सरसों के तेल को काफ़ी अच्छे से गर्म करना होता है और जब ये तेल काफ़ी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसमें हम जो हमने मिक्सचर तैयार किया था वो डालेंगे। तो फ्रेंड्स, तेल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है और ये देखिए इसमें जितना स्मोक था ना वो सब अब निकल चुका है, आधा घंटा हो चुका है। तो अब हम इसको डालेंगे गरम तेल में। तो जो चारकोल वाली कटोरी थी ना उसे मैंने निकाल दिया है और ये जो पूरा रेडी किया था मिक्सचर वो मैं इसमें डालूंगी और इसे अच्छे से भूनूंगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं बिना कुछ भी पीसे हुए आप बहुत ही टेस्टी सब्जी बना सकते हैं। तो बस इसे लगातार चलाते हुए हमें भूनना है और अब मैं इसे धीमी आंच पे पाँच से दस मिनट के लिए कवर कर दूंगी। और जब पाँच से दस मिनट हो जाएंगे ना तो इसका ढक्कन हटा के हम इसे अच्छे से चला लेंगे। फ्रेंड्स, इस टाइम पे गैस की हीट है वो बिल्कुल धीमी रखनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसे चलाना शुरू कर दी हूँ और ये काफ़ी अच्छे से पक रहा है। और उसके बाद थोड़ा सा मैंने इसे चलाया, फिर से मैं इसे धीमी आंच पे पाँच से दस मिनट के लिए ढक दी थी और वापस मैंने इसे खोल दिया है। और फ्रेंड्स, इसे ऐसे ही ना थोड़े थोड़े देर धीमी आंच पे ढक के पकाना है और बीच में इसे खोल के चलाते रहना है ताकि ये कहीं तले में मतलब जले नहीं, चिपके नहीं। तो उसके बाद ना अब मैं इसमें डालूंगी पानी, क्योंकि ये काफ़ी अच्छे से भुन चुका था और इसका ऑयल भी ऊपर आ चुका था। तो मैंने एक कप के लगभग इसमें पानी डाल दिया है और पानी डालने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं इसमें बॉयल आना शुरू हो गया। तो अब मैं इसमें डालूंगी पनीर। पनीर के क्यूब्स मैंने काट के रख लिए थे, आप चाहें तो इसे तवे पे हल्का सा सेक के डालें, नहीं तो आप ऐसे भी डाल सकते हैं।
और उसके बाद पनीर डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है और इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से पक रहा है और अब हम इसे एक दो बार फिर से चला लेंगे, फिर इसे कवर करके छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए। और पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटा के देख लेते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी काफ़ी अच्छे से पक रही है। तो इसे वापस से मैं चलाऊंगी अच्छे से। और फ्रेंड्स, अब मैं इसे धीमी आंच पे दस मिनट के लिए कवर करके छोड़ दूंगी। और दस मिनट हो चुके हैं तो इसका ढक्कन मैं हटा दी हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सब्ज़ी हमारी काफ़ी अच्छे से पक रही है, खुशबू इसकी बहुत अच्छी आ रही है और ये सब्ज़ी हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो इसे मैं एक बार मिक्स कर लूँगी और उसके बाद मैं इसमें हरा धनिया बारीक काट के डाल दूँगी। और बस ये सिंपल सी पनीर वाली टेस्टी सब्ज़ी हमारी तैयार है। धनिया डालने के बाद इसे मिक्स करेंगे और उसके बाद गैस को बंद कर देंगे। फ्रेंड्स, एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगी, बहुत सिंपल है। और ये आप देख सकते हैं ये सब्ज़ी हमारी बिल्कुल सर्व करने के लिए तैयार है। तो यहाँ पे मैंने इसे एक प्लेट में सर्व किया है। इसे आप राइस के साथ, चपाती के साथ, पराठे के साथ में या नान के साथ में इंजॉय कर सकते हैं। पूरी के साथ में भी ये बहुत अच्छी लगती है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो, ब्लॉग या रेसिपी डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care. Thanks for watching.